हेलो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं इंडिया के अंदर अभी कोई भी नई बाइट लॉंच हो रही है वो किसी भी कंपनी की हो उसके अंदर हेडलाइन का ओन आप का स्विच ही नहीं है हेडलाइट ऑटोमेटिक ही ओन है तो अभी आप यह सोच ले होंगे कि चलो रात को ठीक हेडलाइट हमें आउन करने ही पड़ेगी लेकिन दिन के अंदर हमें हेडलाइट की कहां जरूर्त है हम यह समझते हैं कि यार यह सिस्टम नहीं होना चाहिए था लेकिन अभी सिस्टम निकालाए तो उसके पीछे का कुछ रिजन तो भी हो गई ना तो आज हम इसी क का और अटोमेटिक ओन क्यों रखा गया है तो प्ले जिस वीडियो को एंड तक जरूर वाज़ कीज़ेगा तो दोस्तो वीडियो को स्टार्ड करने से पहले मैं आपको इस बात क helicopters प्ले हैं अने देते हैं कि या 스타 जेए कि एंडिया के अब पहलें डीगिशा प्लेता आते हैं पहले ही और आहिशी कहिए अधिना अभी जो भी नई वाही दूध है इसलागर है कि लीग प्लाप. क्यों रगए गई है दोस्तों वीडियो थोड़ा लेट है क्योंकि यह रूल जो है वह अप्रेल 2017 से लागू हो चुका है वहां उसके बाद में कोई भी नई बाइक लॉंचरी उसकी है रही है हलांकि ज्यादा लोगों के पास चलिए लेकिन कुछ लोग अभी भी नहीं जानत है और क्या हमें फाइदा पहुंचाएगा दोस्तों पहले तुम्हें आपको बता दूं कि ब्यूस्ति के अंदर जरूरी है पुरानी बाइक अगर आप यह रखते हैं तो वह कानून के विबित मना जाएगा तो यहाद तक यह रूल बन चुका है तो दोस्तों यह रूल क्य हमें क्या फाइदा फाइदा तो हमें यह होगा कि जो बनानेवाले कानून के रिमों कि इसके पीछे का कारण यह बताया हैं कि हेटाई नहाए कम होगी जो एक्षिडेंट हो रहे हैं तो उन सो में से सबसे लग बाइक लगए नहीं लगेगा जब आप दिन में रोड़ ही है लेकिन और जो वह है डाइट होगी वह आपके ऊपर कुछ अलगी जो फ्लेश डालेगा वह फ्लेश आपको अट्रेट करेगा और पता कुछ अलगी तरीके से पढ़ेगा सर्दी में मान लो बरसात के अंदर मान लो यह सभी कुछ जो हैडलाइट ओन रहेगी तो लोगों तो इसके बारे में जानते हैं लेकिन कुछ लोग अभी भी नहीं जानते हो मैंने सोचा यह वीडियो बना के अपने दोस्तों को बताऊं ताकि वो समझ सके कि यार यह रूल इसली बनाया गया है तो यह रूल बीएस वार के तरत है जहां पे हैडलाइट आपको आन मिलेगी किसी हद से किसी न किसी हद से अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को जितना हो सके सहर कीजी लोगों के साथ ताकि लोगों को बता चले कि यार यह रूल क्यों बनाया गया है और इसकी पीछी का रिजन क्या है उम्युत क्योंगा दोस्तों वीडियो पसं झाल